दूस्थों CSC में एक नई सर्विस बहुत जल्द लाँच ओने वाली हुग अगर बेखनी सर्विस लाँच ओने वाली है खोलेंगे एक लाग चार्जिंग इस्टेशन जीए मैं आपको पुषिचल कैसर ओफिशल न्यूज दिखा देता हूँ आपको मनले चलूँगा इससे देख रहो है शेशी इगोवन नेज़े ट्विटर अकाउंट है उनका और यहां पर उनका आज एक पोस्ट अभी आठ गंटे पहले ही पब्लिश किया गया है यहां पर आप देख सकते हो शेशी टू टार हम से शेशी टार्गेट ओन लाइक इवी चार्जिंग इस्टेशन फिटर विलेज लेबर इंटरपेनियोर से पार्टिश्पेशन वी विल लाजर दैन आई ओशी सेज सी ओई मतलब कि जो सीसी के सीओई हैं दिनेश्टियागी सर्ण उन्हें बोला कि मैं आई यो सी का फुल फॉर्म क्या होता है इंडियन ओयल कॉर्परेशन इससे भी ज़्यादा मैं बड़ा काम करने वाला हूँ सीसी के मादम से तो यह बहुत ही जल्द सर्वेस लाउंच होगी दो से पहले अगर आपने हमारे सनल को सब्सक्राइब नहीं किया दो प्लीजरों सब्सक्राइब करें और फुल डेटेल जाने के लिए आपको आ जाना इस पोस्ट पर दोस्तों जिसका लिंक में डिस्केप्शन में दे दिया है तो का इलेक्टिक कार चार्जिंग स्टेशन होत पता है एक प्रेट्रॉल पंप होते हैं उसी के माप बिलकुल उसी का एक स्वरूप है इलेक्टिक कार चार्जिंग स्टेशन चाहिए कि आने वाले समय में इन सभी स्रोतों का जैसे हम बात करें डीजल की प्रेट्रॉल की खत्म होने वाले हैं और कहीं न कहीं आप आएगा इलेक्टिक कार का सिस्टम क्योंकि इलेक्टिक कार जो चार्जिंग स्टेशन होते हैं वो उसमें चार्ज कर गया आपका बैट्री रिक्सा जो चल रहा है और इसको एक बार चार्ज करने पर बेतरी सा वो चलने वाला होता है तो इसी का समय आने वाला है आने वाले समय इं तो इसको अगर सरकार को इलेक्ट्रिक से विखल चलाने है तो सबसे इंपॉर्टन तिंग्स क्या होगी पहले इसके इस्टेशन ओपन किये जाएं जैसे कि अगर गाड़ी चलानी है तो प्रटॉल पंप होना बहुत ही आवश्चक है तो उसी को मद्दे नजर से रखते हुए गवर्मेंट ने सबसे पहले ऑल इंडिया में इलक्ट्रिक कार चार्जिंग इस्टेशन खुलने का मुहिम स्टार्ट करने वाले हैं और यह सर्विस भी सेसी को मिलेगी साथ सोड़ी बात है यह सेसी पूरे ऑल इंडिया में से चलाई जाएगी और जैसे इस पर कोई नया अपडेट आता है कोई इंफॉर्मेशन मुझे मिलती है कि इसको कैसे आवेदन करने हैं क्या इसके और भी मापदेंड रहेंगे तो उसके बारे मैं आपको लगातार इंफॉर्म करता रहूंगा तो आप मेरे से जरूर जोड़े रहें और दोस्तों हमारा एक हेल्पन हिंद